है लो दोस्तों आपका हमारे चैनल मेडिसीन नौलिज़ फ़स्ट में स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही अच्छी क्रीम कि जो कि फंगल इंफेक्शन खुठीक करने में किया जाता है दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल मेडिसीन नौलिज़ ना भोलें जिससे आने वाली वीडियो को जनका रहे हैं सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो फ्रेंड्स से लिए वीडियो को स्टाट करते हैं आज हम बात करने वाले हैं डर्मी फोर्स क्रीम की जिसमें रोलोफिन हैड्रोकॉलाइड मिलाया गया है दोस्तें यह फंगल को दूर करती है लेकिन यह सबसे ज़्यादा यूज होती है फंगल इंफेक्शन में और अच्छा रेजल्ट देती है वह है दाद दोस्तों वीडियो को बिना इस्किप की पूरत देखना तो दाद यानि रिंग वार्म जो को जड़ को खत्म से खत्म करने में यूज होती है दाद एक पतार के फंगल इंफेक्शन है जो एक बार होने से पूरे बाड़ी में तेजे से फैलता रहता है इसके होने पर बाड़ी परलाल चेकते पड़ जाते हैं खुझली होने लगती है और उस जगह फिलाने से दाद और फैलता है दाद सभी ये जवालों को भी हो सकता है ऐसे नहीं कि दाद क्लोल कुछ होने से होता है सभी हो सकता है साल koy ये सरीर में किसी भी जगह आपको दाथ सकते हैं या छोटे-छोटे दाने पर दिखाई सकते हैं दाद खाच एक ब्र्ट से दूसरे ब्ट में इसा फैलता रहता है कि आज हम जिस क्रियम की बात करने वाले हैं वह इस फंगले इंफेक्शन कु ज़ड से खतम करता है उश क्रियम का नाव है इमर्साइब कर सकता है कि यह जो पराइज दोस्तों 40 उर्क यह दस ग्राम की क्रीम है दस ग्राम की ट्व में आती है कि इस क्रीम को डाक्टर के सला से ही यूज करें दोस्तों यह जगा इस्तिमाल करते हैं फंगल इंफेक्शन आए तो उसे जगा हाथों से इस परस नहीं करेंगे हाथ को साफ दोकर साफ कपड़े से साफ करकर तभी इस क्रीम को वहाँ पर लगाएंगे और पसीने से जरूर बचें दोस्तों कि पसीने से ही दात खाच कुझली के समस्या आती है दोस्तों अगर आपको टेबलेट इसके साथ इस क्रीम के साथ टेबलेट भी खाना है यूश कर होते हैं और उसे पर्चेस कर सकते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लगे हो चैनल सबस्क्राइब कर लें बीडियो को लाइड जरूर कर लें साथ ही बढ़कर सबस्क्राइब पहुंचे दोस्तों कमेंट बाक्स में जरू करके बताएए अगर आपको हाइदा होता है या नहीं मिलते अपने नहीं वीडियो में